हेलो, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी लोग? होप आप लोग सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। आज है वेडनेसडे और सुबह उठते ही मैंने किया आमरस रोटी का नाश्ता और ज़ोबी ने सुबह कोको को नहला धुला दिया था सुबह उठते ही। फिर यहाँ पे कोको की सफाई चालू थी। कोको को ड्रायर से साफ़ करना पड़ता है, नहीं तो उसको ठंड लग जाएगी बोलकर कोको पहले उसको, जो भी उसको कोको को पहले पोंछ रहे थे, फिर कोको को टावल में रैप करके ज़ोबी ने बहुत मुश्किल से कोको को साफ़ किया, क्योंकि कोको एक जगह बैठने को रेडी ही नहीं थे। बहुत मुश्किल होती है जब भी कोको को पानी हम नहलाते हैं। बहुत मेहनतों के बाद कोको का हो गया। फिर आज हमें जाना था रिसेप्शन पे, जो मैं परसों शादी में गई थी जमील के फ्रेंड की, आज उसका रिसेप्शन था। तो फिर यहाँ पे मैंने और आयज़ा ने सेम ड्रेस पहनने का सोचा। फिर हम, मैंने यहाँ पे ड्रेसेस निकाल लिए। फिर यहाँ पे आयज़ा हो गए रेडी। तो फिर मैंने आयज़ा को कहा कि थोड़ा पोज़ देने के लिए। फिर यहाँ जब आयज़ा पोजेस दे रही थी तो ज़ोबी डांस कर रहे थे, डांस करके हम सबको दिखा रहे थे। आप लोगों को आयज़ा का ड्रेस कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइए। फिर हम रेडी होके चले गए फंक्शन हॉल। जो रिसेप्शन का फंक्शन हॉल था वो भी शादी के फंक्शन हॉल के पास ही था, लेकिन दूसरा फंक्शन हॉल था। हम जल्दी जल्दी रेडी होके मैं, जमील और आयज़ा चले गए। ज़ोएब ज़ियाब आज भी नहीं आते बोले शादी को, पता नहीं वो लोग आजकल नहीं चलते बोल रहे, वो लोग घर में ही थे दोनों भी, ज़ोएब ज़ियाब। फिर सिर्फ मैं और जमील और आयज़ा हम तीनों ही गए रिसेप्शन पे। हम पहुंच गए फंक्शन हॉल। माशाल्लाह से फंक्शन हॉल की एंट्री बहुत अच्छी थी। फंक्शन हॉल ज़्यादा बड़ा नहीं था, लेकिन फंक्शन हॉल का डेकोरेशन बहुत अच्छा था। स्टेज का डेकोरेशन हर चीज़ ज़बरदस्त थी। दुल्हन की एंट्री भी बहुत अच्छी हुई, मैंने कैप्चर नहीं किया, लेकिन दुल्हन की एंट्री भी बहुत ज़बरदस्त थी। फिर खाना भी बहुत अच्छा था। खाने में चिकन सिक्सटी फाइव था, फिर दो किस्म का स्टार्टर था, फिर रेड चिकन था। ये रोटी शायद मालपुए के जैसा, मालपुआ मीठा होता है पर ये फीका फीका वाला था, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा था। फिर मीठे में खीर थी।
फिर मैं खाना खाकर आ गई। मुझे तो स्टेज का डेकोरेशन, फ़ंक्शन हॉल, शादी सारे चीज़ें बहुत अच्छे लगे, बहुत ज़बरदस्त दिख रहा था हर चीज़। मैंने लातूर में, अब लातूर भी बहुत अपडेट कर रहा है क्योंकि पहले लातूर में इतना सब नहीं होता था जो अब हो रहा है। शायद शायद मैं पहले नहीं जाती थी शादियों में, इसलिए मुझे नहीं पता था, पता नहीं। फिर यहाँ पे आयज़ा और जमील के फ्रेंड का लड़का दोनों मिलके स्टेज पे खेल रहे थे। वो दोनों बहुत अच्छे तरीके से खेल रहे थे तो मैंने थोड़ा ये भी शूट कर लिया। बचपन में कैसा होता है, हम कुछ भी करते हैं।
शादियों का सीज़न शुरू हो गया, बैक टू बैक शादियाँ हैं। अभी मैं हैदराबाद में शा, अपने शादियाँ अटेंड करके आई, फिर लातूर आते ही ये शादी हो गई। फिर और एक आठ दिन के बाद और एक शादी है। पता नहीं मैं उसमें जाऊँगी नहीं जाऊँगी, लेकिन इरादा तो है मेरा जाने का इंशाअल्लाह।
यहाँ पे आयज़ा ने फिर यहाँ डांस शुरू कर दिया। आयज़ा का कहाँ भी डांस चालू रहता। उसके बाद इतनी बारिश हो रही थी, मुझे फ़ंक्शन हॉल से निकलना था घर से, घर के लिए, लेकिन बहुत ज़्यादा बारिश होने की वजह से हम हम और थोड़ी देर रुक गए फ़ंक्शन हॉल में ही। ले लाइटिंग के वजह से वीडियो सही तरीके से कैप्चर नहीं हो पा रहा था। फिर आयज़ा ने कहा कि मम्मी मैं स्टेज पे थोड़ा पोज़ दूँगी, आप प्लीज़ मेरे फ़ोटोज़ ले लो। फिर यहाँ पे मैंने आयज़ा के थोड़े फ़ोटोज़ ले लिए, माशाल्लाह ज़रूर बोलिए। फिर उसके बाद हम आ गए घर। ऑलमोस्ट शायद हम ग्यारह बजे घर आए। रात में साढ़े सात आठ बजे गए थे हम रिसेप्शन पे, फिर आते आते रात के दस बज गए। आप लोगों को व्लॉग कैसा लगा प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और इंशाल्लाह फिर कल मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ।